अगर हम अपने शारीरिक अंगों को ध्यान से देखें तो कभी-कभी अचंभा होता है कि कुदरत ने कितनी कमाल की चीज़ बनाई है। हर शारीरिक अंग को बनाते हुए काफ़ी बारीकी से काम किया है। हमारी त्वचा पे बने रोम छिद्र, हाथों पे बनी टेढ़ी मेढ़ी लकीरें, हाथ पैरों के नाखून, ये कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो हमारे अंगों को पूरा करती हैं। लेकिन ये चीज़ें यूं ही नहीं बनी हैं। हर किसी का एक मतलब है, एक मकसद है जो इनके होने का महत्व बताता है। हमारे शरीर पर मौजूद विभिन्न शारीरिक अंगों में से हमारे हाथ पांव काफ़ी महत्वपूर्ण माने गए हैं। वैसे तो हर शारीरिक अंग का अपना महत्व है, लेकिन अगर हाथ पांव की बात करें तो इनकी भूमिका हमारी लाइफ में छोटी नहीं है। लेकिन आज हम यहाँ हाथ पांव की नहीं, उन पर बसे नाखूनों के बारे में एक रोचक जानकारी आपके साथ बांटने आए हैं। जी हाँ दोस्तों, नाखून हाथ पैरों को संपूर्ण बनाते हैं, ये उनकी खूबसूरती भी बढ़ाते हैं। नाखून कितने ज़रूरी हैं, इसका महत्व आपको महिलाएं अधिक गहराई से समझा सकती हैं। खैर, हम खूबसूरती की नहीं, यहाँ पर नाखूनों पर बने एक खास चिन्ह के बारे में बताएंगे। तो दोस्तों, आखिर कौन सा है वो खास चिन्ह, जानने के लिए वीडियो को लाइक ज़रूर करें। दोस्तों, हर किसी के नाखून अलग अलग प्रकार के होते हैं, फिर चाहे वो हाथ के हों या पाँव के। इनके आकार और साइज में फ़र्क होता है, लेकिन एक चीज़ जो कॉमन है वो है इन नाखूनों पर बना आधा चांद। जी हाँ, क्या आपने अपने नाखून पर बने सफ़ेद चंद्राकार को देखा है? हमारे हाथ की उंगली की त्वचा के खत्म होते ही जहां से नाखून बनना आरंभ होता है, ये चंद्राकार ठीक वहीं बना होता है। और दोस्तों, इस निशान का होना हमारे शरीर पर कितना असर डालता है, क्या आपने कभी इसके बारे में सोचा है? अगर नहीं तो आपको बता दें, ये सफ़ेद रंग का निशान आपके स्वास्थ्य का राज खोलते हैं। चीन के एक स्वास्थ्य समुदाय का मानना है कि ये किसी के स्वस्थ होने का पैरामीटर है। जब आपका स्वास्थ्य सही नहीं होता तो ये लगभग नाखूनों से गायब हो जाते हैं और स्वास्थ्य सही होने के साथ ही ये निशान वापस अपनी पुरानी अवस्था में लौट आते हैं। अगर आपकी दस उंगलियों के नाखूनों में से आठ नाखूनों में ये निशान पाया जाता है तो आपका स्वास्थ्य बहुत ही बेहतर है, फिर आपको फिक्र करने की कोई ज़रूरत नहीं। अगर आपकी उंगलियों के नाखूनों में से ये निशान लगातार गायब होते जा रहे हैं और बस अंगूठे पर ही बचे हैं तो आपके अपने स्वास्थ्य के बारे में सोचना पड़ेगा। और चीनी स्वास्थ्य समुदाय के अनुसार ये तब गायब होते हैं जब आप बीमार पड़ने वाले होते हैं। और एक ओर जहां चीनी स्वास्थ्य समुदाय इस आधे चांद के कम होने पर स्वास्थ्य के प्रति सजग करता है, वहीं दूसरी ओर मेडिकल एक्सपर्ट्स का मानना है कि ये निशान आपके शरीर से जुड़े कई रोगों और बातों का खुलासा करते हैं और इन रोगों के साथ साथ आपके शरीर में आयरन की कमी और थायराइड के बारे में भी नाखून के निशान बताते हैं। तो दोस्तों, अगर आपके हाथों के नाखूनों में भी ये निशान है तो हमें कमेंट सेक्शन में यस लिखकर ज़रूर बताएं। और दोस्तों, अगर वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करें और दोस्तों के साथ शेयर करें। और अगर आप हमारी वीडियो यूट्यूब पे देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। और अगर आप हमारी वीडियो फेसबुक पर देख रहे हो तो पेज को लाइक ज़रूर कीजिएगा ताकि आपको और भी इस तरह की इंटरेस्टिंग वीडियोज़ मिलती रहें सबसे पहले। धन्यवाद।